आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप गाउं में रहके रोज का एक हजार से दो हजार की कमाई कैसे कर सकते हैं आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहे हूँ तीन ऐसे बिजनस जो आप गाओं में रहके डेली हजार से दो हजार रुपे की कमाई के साथ कर सकते हैं इसमें कोई ज़्यादा इंवेस्टमेंट नहीं होता है कम इंवेस्टमेंट में अच्छा पैसा कमा सकते हैं तो ये तीन बिजनस क्या है इसको जानने के लिए पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा अगर आप कहीं पे स्किप कर देते हैं तो आपको वो चीज समझ में नहीं आती है तो शुरू करते हैं पहला बिजनस आइडिया है पानी पूरी का बिजनस पानी पूरी के दो या पिछके के दो या गोल गपे के दो इसको हर कोई खाना पसंद करता है चाए छोटे बच्चा हो चाए जवान आदमी हो चाए बुडे हो हर इंसान को पानी पूरी पसंद है और इसमें सबसे सस्ता मेटेरियल लगता है धनिया, पुदीना पिछके आप घर से बना सकते हैं और आलू, प्याज, कम इन्वेस्टमेंट में अच्छा पैसा कमा सकते हैं अगर आप पानी पूरी की रेडी बस स्टेंड के गाउं के बस स्टेंड के पास या गाउं में लोग आते हैं तो बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं इसमें ज्यादा पैसा कैसे कमाएं इसकी एक ट्रिक बताती हूं जैसे पूरे दिन में तो आप अपनी रेडी को गाउं में गुमाओ और जैसे बसों के टाइम का होता है या शाम के टाइम गेदरिंग बसों के साथ बस टेंड पर इन साइड में ज़्यादा होती है वहाँ पर फिर अपनी रेडी खड़ी करो तो इससे क्या होता है कि आपको ज़्यादा पैसा मिलता है और ज़्यादा कमाई होती है और लोग आपके पास खाने के लिए दोड़े-दोड़े आएंगे और अच्छा बिजनस है तो इस बिजनस को करके देखिए दूसरा बिजनस है नास्ते का बिजनस जो कई लोगों को बाहर का नास्ता अच्छा लगता है खाना पसंद होता है तो सुबह-सुबह गाव में लोग क्षेयर पर निकलते हैं तो सोच्ते चला 흰ी नास्ता करके चलते तो आस्ते में जैसे आप समोसा कर चोड़ी यह या अलू पूरी शबजी ält आप हलका नास्ता पोहा उपमा यह सारा नास्ता रख सकते हैं गर्म-गर्म ऑगर आप गरम अच्छा नाशता अगर आप लोगों को देते हैं तो लोगों को पसंद आता है इसको भी आप बस स्टेंड के पास या गाउं के जहां पे कोई इस्कूल कोचिंग वहाँ पे आप इसकी लगा सकते हैं सरदियों में समोसे कच्चोरी का जादा चलन रहता है तो लोग गरमा गरम समोसे कच्चोरी खाना बहुत ज़ादा पसंद करते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं कम इन्वेस्टमेंट है ज्यादा profit रहता है और अराम से हजार दो हजार तीन हजार तक आप कमाई डेली की कर सकते हैं लेकिन शर्त यही है कि आपकी जो चीज बना रहे हैं उसके अंदर स्वाद होना चाहिए किसी भी तरह कि कोई मिलावट नहीं हो रिचे ऐसा ना हो कि 10 दिन पहले कि अलू बाल क्या समोसे के अंदर डाल रहे हैं नहीं ऐसा करने से क्या होगा कस्टमर एक बार तो आ जाएगा लेकिन वो दुबारा नहीं आएगा तीसरा जो बिजनस आइडिया है वो चाय का बिजनस चाय किसको पसंद नहीं है भारत में सबसे ज़्यादा चलने वाला जो बिजनस है वो सिर पशन्द करते हैं अगर आप अच्छी बढ़िया चाय बनाते हैं एक तो मैंने कहीं बाद सब्सक्राइब आप नहीं हु से पता नहीं होता है लेकिन वो बंदी हों क्यों कि उसको पता है कि आप चाय हलकी दे रहें अगर आप यही बढ़िया चाय अपने कस्टमर को देते हैं तो अगर वह वहां से जित्ती बार भी निकलेगा तो वह जरूर सोचेगा कि हाँ यह चाय बहुत बढ़े देता है इसकी चाय पिके आपर जरूर जाएंगे तो इस कस्टमर को अच्छा स्वार देंगे तो यह तीनों बिजनस बहुत अच्छे चलेंगे अगर इन तीनों बिजनस में से भी आप क्वालिटी डाउन कर देंगे तो यह बिजनस आपके नहीं चलेंगे फिर आप करते हमारा बिजनस नहीं चल रहा है तो नहीं चलने का कारण भ मैं किस बिजनस आइडिया पर वीडियो बनाऊ धन्यवाद चैनल को सस्क्राइब कीजिए